आज हम देखेंगे संलग्न आकृतियों के परिमाप से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ और कुछ साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक एक तार वर्ग यानी स्क्वायर के आकार का है। रिया ने तार को मोड़कर उसे आयत यानी रेक्टेंगल के आकार में परिवर्तित किया। तो क्या वर्ग और आयत का परिमाप यानी Perimeter भिन्न होगा? किसी बंद आकृति की परिसीमा यानी बाउंड्री की कुल लंबाई को उसका परिमाप कहते हैं। कुछ बच्चे सोचते हैं कि यदि तार के आकार में परिवर्तन हो रहा है, इसलिए परिमाप में भी परिवर्तन होगा, चूँकि यहाँ वर्ग के आकार को आयत के आकार में परिवर्तित किया गया है। इसलिए वे सोचते हैं कि वर्ग और आयत का परिमाप भिन्न होगा, इसलिए वे जवाब देते हैं ऑप्शन एक, जो एक गलत जवाब है। यह तार के आकार में परिवर्तन अवश्य हो रहा है, लेकिन लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा, इसलिए आयत और वर्ग दोनों का परिमाप समान होगा, यानी कि ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, निम्न दर्शाए आकार का परिमाप क्या है? दर्शाया आकार वर्गांकित कागज़ पर बनाया हुआ है। परिमाप ज्ञात करते समय कुछ बच्चे आकार की भुजाओं के अनुदिश स्थित वर्गों की गिनती करते हैं। इससे उन्हें 10 इकाई परिणाम प्राप्त होता है। इसलिए वे जवाब देते हैं ऑप्शन एक, जो गलत जवाब है। परिमाप बंद आकृति के चारों ओर की दूरी है, इसलिए हमें इस आकृति की सभी भुजाओं की लंबाइयों का योग करना होगा। योग करने पर हमें इस आकृति का परिमाप प्राप्त होगा 18 इकाई। इसलिए दर्शाए आकार का परिमाप 18 इकाई है, इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। अब चलिए देखते हैं कुछ साधारण गलतियाँ। साधारण गलती एक, इकाइयों को नजरअंदाज करना। यदि कुछ बच्चों से पूछा जाए कि एक आयत की लंबाई चार मीटर है और चौड़ाई 100 सेंटीमीटर है, तो आयत का परिमाप क्या होगा? तो वे आयत का परिमाप बराबर दो गुना लंबाई धन चौड़ाई बराबर 208 मीटर प्राप्त करते हैं, जो एक गलत जवाब है। वे परिमाप ज्ञात करने से पहले आकार की लंबाई और चौड़ाई की इकाइयों को समान नहीं करते, जैसे कि यहाँ आयत की लंबाई मीटर में है और चौड़ाई सेंटीमीटर में है, इसलिए पहले हमें लंबाई और चौड़ाई की इकाइयों को समान करना होगा।
चूँकि 100 सेंटीमीटर बराबर एक मीटर है, इसलिए आयत की चौड़ाई है एक मीटर। इस प्रकार आयत का परिमाप है दो गुना चार धन एक, यानी कि दस मीटर। प्रश्न को ध्यान से पढ़ने से इस प्रकार की गलती से बचा जा सकता है। साधारण गलती दो, आधा प्रश्न हल करना। यदि कुछ बच्चों से पूछा जाए कि एक वर्गाकार खेत की प्रत्येक भुजा की लंबाई 20 मीटर है तो 140 रुपए प्रति मीटर की दर से बाड़ लगाने पर कितना व्यय होगा? तो बच्चे वर्गाकार खेत का परिमाप ज्ञात करते हैं चार गुणा बीस बराबर अस्सी मीटर। वे प्रश्न को आगे सरल करना भूल जाते हैं। जैसे यहाँ वे परिमाप तो ज्ञात करते हैं, परंतु बाड़ लगाने का व्यय ज्ञात करना भूल जाते हैं। इस प्रकार की गलतियों से बचने के लिए प्रश्न में क्या पूछा गया है, इसे ध्यान में रखते हुए हल करना चाहिए। यहाँ बाड़ लगाने पर व्यय होगा। आज हमने देखी संलग्न आकृतियों के परिमाप से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ और कुछ साधारण गलतियाँ।